Welcome to exam Sahpathi. आज के इस क्लास में हम लोग daily घटना चक्र और समसामयिकी सार में current affairs और GK का revision करेंगे। अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा Telegram, Instagram और Facebook पे हमें Follow कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं Current Affairs और GK के महत्वपूर्ण क्वेश्चन के revision को, और लास्ट में हम लोग आज के महत्वपूर्ण Current Affairs को देखेंगे। हाल ही में मेडिकल फ्रॉम द स्काई परियोजना किस राज्य में प्रारंभ की गई? तो मेडिकल फ्रॉम द स्काई क्या है कि दवाइयों और वैक्सीन्स की डिलीवरी जो है आपका ड्रोन के माध्यम से करने के लिए स्टार्ट किया गया है, और ये कहाँ पे प्रारंभ किया गया? तेलंगाना से। मौसम के नए चावल का स्वागत करने के लिए नुआखाई जुहार धार्मिक उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो नुआखाई जुहार जो है उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ओडिशा राज्य में। हाल ही में लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी चैनलों को मिला करके कौन सा एक नया चैनल लॉन्च किया गया? तो लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी को मिला करके बनाया गया है आपका संसद टीवी। ओके, किस राज्य के हाथी मिर्च, और इसे क्या कहा जाता है? सिरारा खोंग मिर्च, और इसको हाथी मिर्च भी कहा जाता है। इसके अलावा तामेंगलोंग मैंडरिन ऑरेंज को भौगोलिक संकेतक यानी कि GI टैग प्रदान किया गया है। तो ये आपका हाथी मिर्च और तामेंगलोंग मैंडरिन ऑरेंज मणिपुर राज्य का है, इसको GI टैग दिया गया। हाल ही में किस राज्य को, किस देश को शंघाई सहयोग संगठन के नौवें पूर्णकालिक सदस्य के रूप में शामिल किया गया है? तो अब शंघाई सहयोग संगठन में कुल नौ जो है सदस्य हो गए हैं, और नवा पूर्णकालिक सदस्य किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया अभी हाल ही में ईरान को। हिमालयन फिल्म फेस्टिवल के पहले संस्करण का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो हिमालयन फिल्म फेस्टिवल पहली बार आयोजित किया गया लेह लद्दाख में। पूर्ण न्याय यानी कि कंप्लीट जस्टिस की संकल्पना जो है संविधान के किस अनुच्छेद में दी गई है? तो संविधान के अनुच्छेद 142 में आपका पूर्ण न्याय यानी कि कंप्लीट जस्टिस की संकल्पना दी गई है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि नेफिचू सुरंग किस राज्य में स्थित है, तो नेफिचू सुरंग जो है ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। कश्मीर विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति कौन बनी है? तो ये भी हाल ही में बनी है, इनका नाम क्या है? नीलोफर खान। और राष्ट्रीय महिला विधायक सम्मेलन यानी कि महिला विधायकों का जो सम्मेलन होने वाला है, इसकी मेजबानी किस विधानसभा के द्वारा की जाएगी, किस राज्य के विधानसभा द्वारा? तो केरल विधानसभा के द्वारा राष्ट्रीय महिला विधायक सम्मेलन 2022 की मेजबानी की जा रही है। ठीक है, आगे हमारा है यूनेस्को के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो यूनेस्को के जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं वो हैं आपके आंद्रे अजोले। और यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? तो यूनेस्को का मुख्यालय है आपके पेरिस में। ठीक है, एफएटीएफ यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं टी राजा कुमार, सिंगापुर के हैं ये। ठीक है ना। और एफएटीएफ का भी मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय कहाँ पे है? पेरिस में है। ब्रिक्स 2022 बैठक की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ब्रिक्स की 2022 में जो है सारी बैठकें, कोई भी कितनी भी बैठकें होंगी ब्रिक्स की, सभी की मेजबानी कौन करेगा? तो वो आपका चीन करेगा। अभी हाल ही में जो है विदेश मंत्रियों की बैठक हुई थी ब्रिक्स देशों की, तो उसकी जो है मेजबानी चीन के विदेश मंत्री ने की थी।
न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी कि एनडीबी क्या है? तो एनडीबी जो है ये ब्रिक्स देशों का बैंक है। पहले तो ये ध्यान रखेंगे कि ये ब्रिक्स देशों का आपका बैंक है क्या, न्यू डेवलपमेंट बैंक। और इसका जो है स्थापना कब हुआ था? 15 जुलाई 2014 को इसकी स्थापना होती है फोर्ट लेजा घोषणा पत्र के द्वारा ब्राज़ील में, ठीक है ना। मुख्यालय कहाँ पे है इसका? मुख्यालय है आपका शंघाई चीन में। और इसमें जो नवीनतम देश शामिल हुआ है न्यू डेवलपमेंट बैंक में वो कौन सा है? तो वो आपका मिस्र देश है, जो कि न्यू डेवलपमेंट में शामिल होने वाला आपका नवीनतम देश है। टाटा सन्स के वर्तमान में चेयरमैन कौन है अगर आपसे पूछ लिया जाए तो टाटा सन्स के वर्तमान में चेयरमैन है एन चंद्रशेखरन या फिर नटराजन चंद्रशेखरन। ट्विटर को वर्तमान में सीईओ कौन है? तो ट्विटर के सीईओ जो है इसको एलोन मस्क के खरीदने से पहले भी आपके पराग अग्रवाल थे और अभी भी पराग अग्रवाल ही इसके सीईओ हैं। ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री अभी हाल ही में कौन चुने गए? तो ये चुने गए हैं एंथनी एल्बोनीज, ठीक है, ये ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री हैं। फुगाकू अगर आपसे पूछ लिया जाए कि फुगाकू है क्या, तो फुगाकू जो है ये जापान का जो है क्या है, सुपर कंप्यूटर है जापान देश का। हाल ही में नेताजी अवार्ड 2022 से किस जापानी प्रधानमंत्री को सम्मानित किया गया? तो ये आपके पूर्व जापानी प्रधानमंत्री थे जिनका नाम है शिंजो अबे। इनको अभी हाल ही में जो है नेताजी अवार्ड 2022 जनवरी 2022 में प्रदान किया गया है। जापान के किस प्रधानमंत्री को 2021 में पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये भी अवार्ड जो है शिंजो आबे को ही दिया गया था। 2021 में पद्म विभूषण पुरस्कार और 2022 में नेताजी अवार्ड शिंजो आबे को प्रदान किया गया। ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करने के लिए क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ था। ये तो आप ध्यान, आपको पता होगा क्योटो प्रोटोकॉल कब हुआ था, उन्नीस सौ सत्तानवे में। और इसका उद्देश्य क्या था? तो ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करना, ठीक है ना। और क्योटो कहाँ पे है? तो ये आपका जापान में है। तो ये आपका क्योटो प्रोटोकॉल जापान में हुआ था उन्नीस सौ सत्तानवे। पचहत्तरवीं संतोष ट्रॉफी राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता 2021-22 का खिताब किसने जीत लिया है? तो ये जीता है आपके केरल ने, ठीक है। संतोष ट्रॉफी केरल ने जीत लिया। और किसको हराया है? तो बंगाल को हरा करके जीता है। महिलाओं की बैडमिंटन प्रतियोगिता उबर कप 2022 अभी हाल ही में ये संपन्न हुई थी। इसमें दक्षिण कोरिया ने किस देश को हरा करके जीता है? तो दक्षिण कोरिया ने जो है उबर कप 2022 की प्रतियोगिता जीत ली और इसके लिए इसने किस देश को हराया? चीन को हराया, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है, अच्छा आपको ये अगर मैं पूछ लूँ कि उबर कप जो है कहाँ पे आयोजित किए गए थे, ठीक है, कहाँ पे ये हो रहे थे उबर कप, ये आप लोग कमेंट करके बताना उबर कप कहाँ पे हो रहे थे। हाल ही में विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 का आयोजन इस्तानबुल तुर्की में हुआ। और विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 की विनर जो हैं कौन है? निखत जरीन, ठीक है, निखत जरीन। और निखत जरीन जो है किस राज्य से संबंधित है, ये आप लोग कमेंट करके बताना कि निखत जरीन जो है किस राज्य से संबंधित है। राजा राम मोहन राय के बारे में कुछ चीज़ें देख लेते हैं क्योंकि इनकी जो है क्या है 250वीं जयंती है। तो राजा राम मोहन राय पत्रकारिता के अग्रदूत थे और इन्होंने जो है कौन-कौन से पत्रकार जो आपसे exam में अधिकतर पूछे जाते हैं, ये आपका बंगाल, बंगाली पत्रिका जिसका नाम क्या है, संवाद कौमुदी 1821 में, बहुत बार पूछा जाता है आपसे। मिरातुल अखबार 1822 में इन्होंने प्रकाशन किया था। बंगदूत अठारह ईस्वी में इस पत्र पत्रिकाओं का प्रकाशन किया और एकेश्वरवादियों का उपहार 1822 ईस्वी में इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी थी। तो देखिए तीन आपकी पत्र पत्रिकाएँ याद रखेंगे, 1821 में संवाद कौमुदी, 1822 में मिरातुल अखबार, अठारह में बंगदूत और एक पुस्तक का नाम जो कि राजा राम मोहन राय की है, एकेश्वरवादियों का उपहार, 1822 ईस्वी में इनकी एक पुस्तक भी आई थी। राजा राम मोहन राय ने 1814 ईस्वी में आत्मीय सभा की स्थापना की थी। 1816 में वेदांत सोसाइटी की स्थापना की थी। 1817 ईस्वी में कलकत्ता हिंदू कॉलेज की स्थापना, 1825 ईस्वी में वेदांत कॉलेज और 1828 ईस्वी में ब्रह्म समाज, इसके अलावा 1831 ईस्वी में कलकत्ता एकतावादी की भी स्थापना करी थी। तो आपका आत्मीय सभा पूछा जाता है बहुत बार, ठीक है, 1814 ईस्वी में। इसके अलावा ब्रह्म समाज पूछा जाता है 1828 ईस्वी में, तो आप और भी याद रख लेंगे, ठीक है, क्योंकि जरूरी नहीं है कि आपका जो पिछला हमेशा पूछा जा रहा है वही आगे भी पूछा जाएगा। अठारह में सती प्रथा के अंत के लिए किस गवर्नर जनरल द्वारा कानून पारित किया गया? तो ये भी राजा राम मोहन राय के जो है सहयोग से ये पारित किया गया था। लॉर्ड विलियम बेंटिक उस समय गवर्नर थे। अठारह में सती प्रथा के अंत के लिए ये कानून आया था। राजा राम मोहन राय का निधन कहाँ पे हुआ था? तो इनका निधन हुआ था ब्रिस्टल, इंग्लैंड में। और इनको राजा की उपाधि किसने दी थी? राय मोहन राय को। तो अकबर द्वितीय जो थे, ठीक है ना, मुगल शासक, इन्होंने जो है राजा की उपाधि दी थी राम मोहन राय को, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है, दिशा रेप केस में हुए इनकाउंटर की जाँच के लिए किस आयोग का गठन किया गया था? तो दिशा आपका रेप केस हुआ था, इसके लिए जो है सिरपुरकर जो है आयोग की स्थापना की गई थी। दिशा दिशा रेप केस में जो है क्या हुआ था कि पुलिस ने चार लोगों का इनकाउंटर कर दिया था जिसने उनका रेप किया था। तो इसकी जाँच के लिए सिरपुरकर जो है आयोग की गठन किया गया था और इस आयोग ने पुलिस को दोषी ठहराया है कि पुलिस ने जो है जानबूझकर इन लोगों को मारा है, ठीक है। राष्ट्रीय आतंकवाद रोधी दिवस कब हुआ था, कब मनाया जाता है? तो ये आपका 21 मई को मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन जो है भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या कर दी गई थी, ठीक है। जैव विविधता दिवस कब होता है? तो ये होता है आपके 22 मई को। तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 31 मई को, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग 24 मई 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs को। 24 मई 2022 को चार चौथा आपका चौथा क्वाड सम्मेलन हो रहा है। पहला आपका 2021 में हुआ था, ठीक है ना, और इसके बाद आपके तीन क्वाड सम्मेलन हो गए, ये आपका चौथा क्वाड सम्मेलन है। कहाँ पे ये इसका शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? तो ये आपका टोक्यो जापान में आयोजित किया जाएगा, क्योंकि इस समय जो है टोक्यो जापान में चार देशों के आपके जो आपके प्रमुख हैं वहाँ पे पहुँच चुके हैं, ठीक है। जापान में तो हो ही रहा है, जापान के वहीं पे हैं। इसके अलावा भारत, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख आपके वहाँ पे पहुँच गए हैं। ऑस्ट्रेलिया के भी अभी नए प्रधानमंत्री बने हैं, ये भी यहाँ पे गए हैं, तो इनका नाम क्या है ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री का, आप लोग कमेंट करके बताना, ओके। और क्वाड में कौन कौन से देश शामिल हैं ये भी याद रखना। तो क्वाड में यही चार देश शामिल हैं, भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया।
हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक ने भारत में अपना क्षेत्रीय कार्यालय किस राज्य में खोलने की घोषणा की है? तो न्यू डेवलपमेंट बैंक किसका बैंक है अभी आपको बताया गया, तो ये आपके ब्रिक्स देशों का बैंक है और इसका जो क्षेत्रीय कार्यालय खोला जाएगा ये गिफ्ट सिटी में खोला जाएगा। गिफ्ट का फुल फॉर्म क्या है? गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी, ठीक है ना। तो ये, ये आपका गिफ्ट सिटी बनाई गई कहाँ पे? गुजरात में। ओके, तो यहाँ पे जो है इसका क्षेत्रीय कार्यालय खोला जाएगा एनडीबी का। मई 2022 में इन्फोसिस कंपनी के सीईओ और एमडी किसे नियुक्त किया गया? तो इन्फोसिस के जो सीईओ और एमडी पुनः नियुक्त किए गए हैं, यानी कि पहले भी यही थे फिर से नियुक्त किए गए हैं, कौन? सलील पारेख। 22-23 मई 2022 को बंगाल की खाड़ी में भारत और किस देश के मध्य समन्वित गश्ती अभ्यास का चौथा संस्करण आयोजित किया गया? तो ये कोरपैट इंडिया जो है बांग्लादेश के साथ भी करता है, इंडोनेशिया के साथ भी करता है, तो ये गश्ती अभ्यास कई देशों के साथ होता है। तो अभी जो मई में किया गया वो किसके साथ किया गया? बांग्लादेश के साथ। इम्फाल मणिपुर में आयोजित बारहवीं राष्ट्रीय सब जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो बारहवीं राष्ट्रीय सब जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप का खिताब जीता है किसने? हरियाणा ने। और किसको हराया है? झारखंड को। ठीक है, आयोजन कहाँ पे हुआ था? इम्फाल मणिपुर में। संस्कृति मंत्रालय के द्वारा राजा राम मोहन राय की 250वीं जयंती के अवसर पर एक प्रतिष्ठित प्रतिमा का अनावरण कहाँ पे किया गया? तो कोलकाता में इनकी जो है प्रतिमा का अनावरण किया गया। किसकी? राजा राम मोहन राय को। और कौन सी जयंती थी? 250वीं जयंती। ओके, नेक्स्ट हमारा है हाल ही में कौन एवरेस्ट बेस कैंप और एवरेस्ट बेस कैंप की ऊंचाई कितनी है? 5364 मीटर। इसको फतह करने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय पर्वतारोही बन गई हैं, तो इनका नाम है रिदम ममानिया, ठीक है ना। इन्होंने एवरेस्ट बेस कैंप को जो है फतह किया है और इनकी उम्र कितनी है? 10 वर्ष। चर्चा में रही रामबन सुरंग किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो अभी रामबन सुरंग में क्या हुआ था, यहाँ पे निर्माण कार्य चल रहा था और इसका कुछ हिस्सा जो है गिर गया था, ठीक है ना। तो ये कहाँ पे स्थित है? तो ये आपका रामबन सुरंग है आपके जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट हमारा है विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक का आयोजन स्थल कहाँ पे है? तो विश्व आर्थिक आर्थिक मंच की जो आपका प्रत्येक वर्ष इसकी बैठक कहाँ होती है? तो इसकी प्रत्येक वर्ष बैठक दावोस में ही होती है। हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहाँ पर नॉर्थ ईस्ट रिसर्च कॉन्क्लेव 2022 का शुभारंभ किया? तो नॉर्थ ईस्ट रिसर्च कॉन्क्लेव का जो शुभारंभ किया गया ये किया गया है आईआईटी गुवाहाटी में। ओके, तो उम्मीद करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको अच्छी लगी होंगी। क्लास अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। अगर आप यहाँ तक देख रहे हैं तो आप लाइक कर चुके होंगे। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।